स्वागत है आप सबका वीमेंस एशिया कप के ग्रैंड फिनाले मैच के अंदर। एक तरफ आपको टीम इंडिया दिखती है जो वीमेंस एशिया कप की सबसे सफल टीम है, आठ में से सात बार चैंपियन बन चुकी है। वहीं सामने श्रीलंका है जो मेजबान है और जो क्राउड होगी वो इनको सपोर्ट करेगी। तो हरमनप्रीत कौर के पास बहुत अच्छा मौका है, जो क्राउड है उसको पैट कमिंस की तरफ शांत कर सकती है। तो देखते हैं इस क्लैश में क्या होता है। स्वागत है आप सबका भारत बनाम श्रीलंका के ग्रैंड फिनाले मैच के अंदर। खेला जाएगा रंगीरा डंबुला के ऊपर। मैच टाइमिंग है दोपहर के तीन बजे। तो सबसे पहले देखते हैं जो इतिहास है टीम इंडिया का वो क्या कहता है। दो हज़ार चार के अंदर चैंपियन बनी, पहली बार जब श्रीलंका ने होस्ट किया था इस विमेंस एशिया कप को ओडीआई फॉर्मेट के अंदर। फिर दो हज़ार पाँच छह के अंदर चैंपियन, फिर दो हज़ार छह के अंदर, आठ के अंदर, बारह, सोलह, अठारह के अंदर बांग्लादेश जीत गई थी, रनर अप रही थी मलेशिया में जो हुआ था। और फिर जो पिछला एशिया कप था बांग्लादेश में खेला गया था दो हज़ार बाईस के अंदर, और वहां पर भी टीम इंडिया जीती थी। तो ये ट्रॉफी को डिफेंड कर रहे हैं, इससे बढ़िया मैच देखने को मिलेगा नहीं। माइलस्टोन देखते हैं यहाँ पर। जेमिमा रोड्रिगेज अपना सौवा टी ट्वेंटी मैच खेलेंगी ये। अम्मा कंचनागर ग्यारह में आती है अचिनी कुलसूर्या के बदले, तो इनका पचासवां टी ट्वेंटी मैच हो सकता है। जब टूर्नामेंट शुरू हो रहा था ना तब हमने बात करी थी, ये दो टीम्स आपको फाइनल खेलती हुई दिखेगी। आपको भी लगा होगा जिस तरह से दोनों टीम्स बैलेंस आउट होती है। टीम इंडिया इस टूर्नामेंट के अंदर चार मैचेस खेल चुकी है, including the semifinal against Bangladesh, जिसके अंदर एक तरफा दस विकेट से बारह ओवर में मैच खत्म कर दिया था। तो ये सारे मैचेस जीती। श्रीलंका भी अनबीटेबल है इस टूर्नामेंट में, तीन मैचेस ग्रुप स्टेजेस में जीती। उसके बाद इन्होंने पाकिस्तान को सेमीफाइनल में बहुत क्लोज जाके हराया। बहुत अच्छा मैच था और वो इस पूरे टूर्नामेंट का सबसे देखने लायक मैच रहा था। तो बहुत से पॉइंट्स है भाई साहब, मजा आएगा इस मैच को कवर करने में। पिच कैसी रहेगी, कंडीशंस कैसी है, स्कोरिंग पैटर्न कैसा रहेगा, एशिया कप में प्लेयर्स कैसा परफॉर्मेंस देते हैं, और जब दोनों टीम सामना सामना करती है तब क्या हुआ है। प्लस मेरे पास मैचअप्स हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग। अतुपतु का आप मैचअप देखना, जो चमारी अतुपतु है अगेंस्ट राधा यादव, भाई गजब की बैटल, आपको मजा आएगा बैटल देखने के अंदर। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा क्या, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है, और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। अंतिम मैच है हमारा वीमेंस एशिया का, बहुत सही गया सीरियसली कहूँ तो मैं। अभी तक टोटल चौदह मैचेस हुए हैं, उसमें से पाँच या छः मैचेस मिनिमम मिनी जेल अपनी निकली थी, तो इससे हम और बेहतर कर सकते थे सीरियसली कहूँ तो। मैं कोशिश करूँगा उसको अच्छे से साइन ऑफ करूँ टूर्नामेंट को। डम्बुला के ऊपर मैच है, छब्बीस जुलाई को मैच हुआ था लास्ट, श्रीलंका पाकिस्तान का मैच था, वो नाइट गेम था। क्या हुआ था उसमें भाई, कुछ नहीं हुआ, एक सौ चालीस बना, चार विकेट नुकसान पे। यह बनाया था पाकिस्तान ने, इनके पास मोमेंटम था क्योंकि उन्होंने मैच को अच्छे से फिनिश किया। फातिमा सना इंक्लूडिंग अलिया रियाज। फिर आती है श्रीलंका की टीम, वो कहते हैं ना कि जो आप सोचते हो वो बनते हो। अतु पतु कभी नहीं सोचती मैं हारूंगी। She is a champion player, lioness उसको कहते हैं श्रीलंका के अंदर, शेरनी। और वो आती हैं साठ रन की एक खूबसूरत पारी खेल के जाती हैं। और जो अनुष्का संजीवनी थी इस टीम की one of the senior players में से आती हैं, उन्होंने भी जिम्मा संभाला, मैच को फिनिश किया था वहाँ। तो ये जो साइंस है ना श्रीलंका के लिए बहुत पॉजिटिव है। मैं भी चाहता था इंडिया श्रीलंका का फाइनल हो, थोड़ा कॉम्पिटिटिव मैच देखने को मिलेगा। पाकिस्तान आती तो वही दस विकेट वाला मैच हो जाता, फिर ये दस विकेट से टीम इंडिया जीत गई। सीरियसली कह रहा हूँ मैं, मजाक नहीं कर रहा, ऐसा हो जाता क्योंकि हमने इंडिया पाकिस्तान का मैच पहले ही देख लिया था उन्नीस जुलाई को, जो सीजन ओपनर गेम था। अस्सी बना आठ विकेट नुकसान पे, चेसिंग टीम यहाँ पे चेस करेगी ग्यारह ओवर के अंदर टीम इंडिया अगेंस्ट बांग्लादेश। नाइन्टी थ्री बना सात विकेट नुकसान पे, इसको श्रीलंका चेस कर गई थी, पाकिस्तान भी चेस कर गई थी यहाँ। तो ऐसे बहुत से मैचेस हुए हैं, या आई थिंक पाकिस्तान चेस करी थी, श्रीलंका ने वन नाइन, बांग्लादेश ने वन नाइन्टी वन बनाया था और सतहत्तर सामने वाली टीम ने बनाए, वन सेवेंटी एट बना। तो एक अच्छा स्कोरिंग बनी है, सीरियसली कहूँ आपसे मैं तो। इस वेन्यू के ऊपर चौदह मैचेस हुए हैं, उसमें से जो नौ मैचेस है ना चेस करते हुए जीते गए और पांच मैचेस बैटिंग फर्स्ट। तो चेसिंग की तरफ हल्का सा बायस्ड होता है। टीम इंडिया सात में से छह मैचेस जीत चुकी है इस वेन्यू के ऊपर, श्रीलंका सात में से पांच मैच जीती है। जो दो मैच हारी है ना पे श्रीलंका, इंडिया के अगेंस्ट हारी थी वो दो हज़ार बाईस के अंदर, मैंने सीरीज कवर करी थी अक्टूबर महीने के अंदर, याद करिए आप। श्रीलंका वीमेन का होम ग्राउंड है, प्रति ओवर सात के आसपास रन बनेंगे, सारे टिकट सोल्ड आउट है, इससे बढ़िया क्या हो सकता है विमेंस क्रिकेट के लिए। और जो पिछला मैच था उसमें आठ विकेट स्पिन, दो विकेट पेस, तो सीधी बात है यहाँ पे स्पिन टू विन फॉर्मूला है। 94 विकेट स्पिनर्स ने निकाले इस टूर्नामेंट के अंदर, स्पिनर्स ने कह रहा हूँ 94, पेसर्स ने 39 विकेट निकाला है मात्र, जिसमें से पहली पारी में अच्छी बॉलिंग करते हैं पेसर्स 25 विकेट, दूसरी पारी के अंदर 14, स्पिनर्स के पहली पारी में 50, दूसरी पारी के अंदर 44 है। राइट आर्म पेसर 33, लेफ्ट आर्म पेसर का 6, ऑफ स्पिनर्स का 45, लेग स्पिनर्स का 11, चाइनामैन का 3, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 35 विकेट है। ये पिच की फोटो आप देख सकते हैं, जो सेमीफाइनल खेला गया था वो पिच नंबर चार पे था, जहां पर अतुपतु ने सेंचुरी लगाई थी। याद करिए आप किसके अगेंस्ट लगाई थी, मैं नहीं कहूँगा। तो ये देखिए आप उन्नीस, बीस, तेईस, छब्बीस, ये जो चार दिन थे टूर्नामेंट के, वो पिच नंबर चार पे हुए हैं, आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैं डेट भी मार्क करता हूँ, ये भी मार्क करता हूँ कि इस पिच पे अतुपतु ने शतक लगाया था नहीं लगाया। और ये देखो वो पिच नंबर चार ऐसी थी जिसपे सेमीफाइनल के मैचेस हुए थे और इस पर हल्की सी ग्रास थी। जो ग्राउंड्समैन था उसने पिच पे पानी का थोड़ा सा छिड़काव किया और उस पर अच्छे से रोलर चलाया था, तो पिच बहुत अच्छे से बिहेव कर रही थी और नई गेंद से हल्का सा मूवमेंट देखने को मिला था। बात भी करी थी रेणुका सिंह आती है विकेट्स निकाल के जाती है नई गेंद से। ये पिच नंबर छः है जिसका शायद इस मैच में इस्तेमाल हो सकता है, क्योंकि इस पिच का अभी तक तीन ही दिन इस्तेमाल हुआ है, इक्कीस, बाईस, चौबीस। और ये जो पिच थी उन्नीस, बीस, तेईस, छब्बीस, ये चार दिन इस्तेमाल हो चुकी है पिच नंबर चार। तो इस गेम में चांसेस है पिच नंबर छः का इस्तेमाल हो। इसके डायमेंशन फिफ्टी नाइन मीटर्स है और इस पर इक्कीस, बाईस और चौबीस जुलाई को मैच हुआ है। तो इस पिच को भी आप कह सकते हो चार दिन का गैप मिल चुका है प्रिपेयर करने के लिए दोबारा।
ये देखो आप, और ये स्टेडियम का व्यू डायमेंशन 59 59 है, सामने भी 59 है। बहुत ही प्यारा स्टेडियम है, वेदर फोकस एकदम बढ़िया, डे गेम है पूरा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बड़ी बात यह आती है विंड फैक्टर, विंड फैक्टर रहेगा कैसे, तीन बजे देखो आप वहाँ सत्ताईस किलोमीटर के आसपास विंड फैक्टर हमेशा रहता है प्ले के अंदर। हवा चलती है ना स्टेडियम में, बहुत ओपन स्टेडियम में पूरा है। तो कैसे लगी पिच रिपोर्ट कमेंट करके बताना, कौन जीत रहा है इस गेम के अंदर, टीम इंडिया या फिर श्रीलंका। दोनों टीम्स ने आपस के अंदर चौबीस मैचेस खेले, उन्नीस टीम इंडिया जीती है और चार श्रीलंका जीती है, एक मैच नो रिजल्ट गया है। इस वेन्यू के ऊपर दोनों टीम्स ने आपस में तीन मैच खेले थे दो हज़ार बाईस में, दो वन से टीम इंडिया सीरीज जीती थी। स्मृति मंधाना ओपन करती है शेफली वर्मा के साथ, उमा छेत्री, हरमनप्रीत कौर, जमेमा का सौवा T twenty match, hats off to this player, one of the finest around the globe देखने को मिलती है जो टाइमिंग इनके पास। ऋचा घोष, दीप्ति शर्मा, पूजा वस्त्रकर, तनुजा कंवर, फिर आपको राधा यादव, रेणुका सिंह दिख जाएंगी। श्रीलंका चमाई चमारी आतोपतु ओपन करती है विष्णु गुणरत्न के साथ, हर्षिता समरविक्रमा, काविशा दिलारी, फिर आएंगे असिनी परेरा, नीलाकाशी डिसिल्वा, अनुष्का संजीवनी, इनका बैटिंग ऑर्डर ऊपर हो जाता है कई गेम्स में। यूनिवर्सिटी फर्नांडो, उदेशिका Prabodhani left arm pacer, senior player है, सौ मैचेस खेल चुकी है टी ट्वेंटी में। Sugandika Kumari left arm, Kavya Kamundi right arm fast bowler, उसको खिलाना चाहिए मेरे समझ के बाहर क्यों नहीं खिला रही टीम। ये इंडिया के टी ट्वेंटी I stats हैं, जैसे कि इस एशिया कप को स्टार्ट होने से पहले मंदना ने 136 मैच खेले, 28 की औसत, 3000 के ऊपर रन, 122 का स्ट्राइक रेट। ये बॉलिंग नंबर्स है, एग्जाम्पल के लिए मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको। जो पूजा वस्त्रकर है, साठ इनिंग्स के अंदर बॉलिंग करा के तिरपन विकेट निकाल चुकी है, सिक्स पॉइंट थ्री की इकोनॉमी है, बीस का स्ट्राइक रेट है। हर एक ओवर के अंदर छः पॉइंट तीन के आसपास रन देती है और हर उन्नीस बॉल में एक विकेट निकालती है ये। वीमेंस एशिया कप के नंबर्स देखते हैं, अपडेटेड है ये। हरमनप्रीत कौर ने बीस मैचेस खेले एशिया कप के अंदर, हाईएस्ट रन स्कोरर बन चुकी है। मंदना को उन्होंने पीछे छोड़ दिया। चार सौ सत्तर रन एशिया कप के अंदर, उनचालीस की एवरेज है, दो फिफ्टी है। मंदना की इक्कीस मैचेस के अंदर चार सौ उन्नीस रन, दो फिफ्टी, छब्बीस की एवरेज। मिताली भाई क्या प्लेयर थी, चार सौ रन दस मैचेस में, तीन फिफ्टी, अलग लेवल की प्लेयर हुआ करती थी। बस स्लो था उनका गेम, वो थोड़ा सा एक नेगेटिव पॉइंट था उस टाइम पे। ऐसे भी गेम इतना डेवलप नहीं हुआ था, अब जाके बैट इतने अच्छे हो गए हैं और प्लेयर सब काम करके आते हैं अपने शॉट्स के ऊपर। शेफली वर्मा का दस मैच में साढ़े तीन सौ रन है, उनचालीस के एवरेज है, एक सौ पैंतीस का स्ट्राइक रेट। जेमिमा रोड्रिगेस बारह मैच खेल के नौ इनिंग्स में दो सौ पैंसठ रन, पचास के ऊपर औसत है, एक सौ उनचालीस का स्ट्राइक रेट। ये इसमें जो सबसे वैल्यूएबल एसेट है ना इस पूरी लिस्ट के अंदर, वो जेमिमा रोड्रिगेज है, one of the most underrated player from this team. बात आती है दीप्ति की, दस मैच में वन फोर्टी एट रन है, एक सौ उन्नीस का स्ट्राइक रेट है, इक्कीस की औसत। ऋचा घोष ने बारह मैचेस में one forty four run, strike rate पे गौर फरमाइए एक सौ तिहत्तर का है, मतलब। और जो उनकी टीम है ना उन सबसे इसका तिहत्तर का आंकड़ा है, क्योंकि सबका सौ के आसपास स्ट्राइक रेट है। ऋचा घोष भी अलग लेवल की प्लेयर है। बॉलिंग डिपार्टमेंट देखते हैं, दीप्ति शर्मा हाईएस्ट विकेट टेकर बन चुकी हैं, पहले भी यही थी। अठारह मैचेस में पच्चीस विकेट्स है इस पूरे एशिया कप जो उसने खेले आज तक।
पूनम रेणुका का दस मैच में तेरह, अच्छी बॉलिंग करा रही है। पूजा वस्त्रकर का ग्यारह मैच तेरह, कौर का सात में सात इनिंग्स में, राधा का सात इनिंग्स में सात है, तनुजा कन्वर का तीन मैच में एक विकेट है, बट इकोनॉमी भी यार बहुत प्यारी है थ्री पॉइंट फाइव की, जो किसी की नहीं है इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर, मेघना सिंह को छोड़ के। क्या बॉलर है ये भी तनुजा कन्वर। शेफाली वर्मा सात मैचों में एक सौ चौबीस रन है और अगेंस्ट श्रीलंका बैटिंग फर्स्ट इकतीस पाँच दस नौ, चेस के ऊपर फोर्टी सेवन सत्रह पाँच। कमाल की प्लेयर है ये, हरियाणवी है और बहुत गजब की बैटिंग करती है, देसी घी खाती है। सात मैचेस में दो सौ सैंतीस रन, एक सौ पच्चीस का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट इकतीस पाँच सैंतीस इक्यासी, चेस पे सत्रह चालीस छब्बीस नाबाद। Fearless friend of cricket. Mandhana का उन्नीस मैच तीन सौ उन्नीस रन है, एक सौ आठ का स्ट्राइक रेट है, बीस की औसत। बैटिंग फर्स्ट एक पैंतीस इक्कीस जीरो जीरो एक बाईस छः फोर्टी सिक्स, चेस के ऊपर नौ पाँच फोर्टी थ्री नाबाद, बारह छः पाँच सत्रह उनचालीस इक्यावन नाबाद। वेन्यू की बात करते हैं, सात मैचेस में एक सौ पिचहत्तर रन है, बैटिंग फर्स्ट एक बाईस तेरह, चेस के ऊपर उनचालीस पैंतालीस पचपन नाबाद। चेस के ऊपर बहुत बेहतर खेली है ये, इवन हेड टू हेड के अंदर भी चेस पे consistency much better as compare to batting first. Uma Chhetri head to head venue नहीं खेला, बट इसका फॉर्म देखो ना यार आप मंदना का, आप चौंक जाओगे। पचपन नाबाद, तेरह पैंतालीस चौवन फोर्टी सिक्स नब्बे एक सौ छत्तीस एक सौ सत्रह। भाई साहब मतलब जो दूसरे बड़े बड़े प्लेयर्स देखते होंगे वो कहते होंगे भाई कैसे कर लेते हो आप मंदना, इतनी अच्छी कंसिस्टेंसी। और प्लेयर्स के हालत ख़राब हो जाते हैं ऐसे इस कंसिस्टेंसी में मैंने मेंटेन करने में। उमा छेत्री ने कैच पकड़ा था लास्ट गेम में, जो पहला विकेट गिरा था दिलारा अख्तर का, तो ये इस वेन्यू पे कोई योगदान नहीं दे पाई है अभी तक। हरमनप्रीत कौर बाईस मैच उनतीस की औसत, तीन सौ इक्यावन रन, बैटिंग फर्स्ट चालीस नाबाद, दो दो छत्तीस दस जीरो तिरसठ बाईस उनचालीस नाबाद तैंतीस दो, तेईस पे सत्रह चौबीस चौबीस पंद्रह इकतीस नाबाद ग्यारह नाबाद। बैटिंग फर्स्ट में स्पेशल रोल निभाई गई है। वेन्यू के ऊपर भी छः मैच में वन सिक्सटी थ्री रन है, बाईस उनचालीस नाबाद छियासठ, चेस पे इकतीस नाबाद पाँच नाबाद। जैमी क्या नंबर है भाई इनके, बारह मैच पचास की औसत चार सौ रन। जो सोचो आप ये हरमनप्रीत कौर बाईस मैचेस खेल के चार सौ नहीं बना पाई, ये प्लेयर बारह मैचेस में चार सौ बना चुकी है। मैं ऐसा कंपेयर नहीं कर रहा, बस मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ प्लेयर कितनी बढ़िया है, ठीक है। ऐसे नहीं कह रहा कौर ख़त्म है एकदम, ये ऐसे नहीं सोचना आपने, मैंने ऐसा कहा भी नहीं है। कई भाई अलग वे में ले जाते हैं, कई सोचेंगे कौर को ड्रॉप करो जेमी को लो, भाई बैटिंग ऑर्डर तो देख लो आप पहले। जेमी नीचे आ रही है नंबर पाँच पे, छत्तीस forty six thirty six not out thirty three seventy six forty two, chase पे सत्तावन बावन नाबाद पंद्रह नाबाद तीन दस। पूरे टूर्नामेंट में कुछ नहीं कर पाई है, शायद ये गेम इनके लिए हो। सात मैच में एक सौ सत्रह रन है इस वेन्यू के ऊपर, one of the finest. Richa Ghosh का चार मैच में उनतीस रन, बैटिंग फर्स्ट में मैं रखूंगा, बैटिंग सेकंड में शायद मैं ना रखूँ। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में एट्टी वन रन है। पूजा इंपॉर्टेंट है, छः मैच में पाँच विकेट है, पेस इसके पास शेयर। वेन्यू के ऊपर छः मैच में छः विकेटें हैं, बॉलिंग फर्स्ट तीन में चार, बॉलिंग सेकंड तीन में दो। दीप्ति शर्मा पंद्रह मैचेस में फोर्टी वन रन, चौदह विकेट, फाइव पॉइंट थ्री की इकोनॉमी, तेईस का strike rate. Same like Bangladesh जैसे जैसे स्टैट्स हैं, इतने इंप्रेसिव बॉलिंग फिगर्स नहीं है। बॉलिंग फर्स्ट नौ मैचों में सिर्फ छः विकेट है, बॉलिंग सेकंड छः मैच में आठ विकेट है। वैसे पुरानी दीप्ति में और अभी की दीप्ति में बहुत फ़र्क है। पांच बार विकेटलेस, वेन्यू के ऊपर सात मैच में बारह विकेटें, और देखते हैं क्या कर पाती हैं ये। राधा दस मैचेस में पंद्रह विकेट, तेरह का स्ट्राइक रेट, सिक्स पॉइंट टू की इकोनॉमी, गजब के नंबर है। बॉलिंग फर्स्ट पाँच मैच में सात, बॉलिंग सेकंड पाँच मैच में आठ विकेट, एक बार विकेटलेस। पिछले जो मैच था बांग्लादेश वाला सेमीफाइनल, बीसवां ओवर इसने विकेट डबल विकेट मेडन डाला था। सात मैचेस में दस विकेट है और बहुत सही फॉर्म के अंदर है राधा। तनुजा कन्वर तीन मैचेस के अंदर एक विकेट, बहुत अच्छी बॉलर है ये भी, बस अनलकी रह रही है। रेणुका सिंह का पाँच मैच में पाँच विकेट, हेड टू के अंदर इसमें से बॉलिंग फर्स्ट में दो मैच में चार है, बॉलिंग सेकंड तीन में एक। वेन्यू के ऊपर भी बॉलिंग फर्स्ट में तीन में छः विकेट है, बॉलिंग सेकंड में नंबर थोड़े से खराब है, चार में तीन विकेट। तो देखते हैं। अरुणोदय रेड्डी पांच मैचेस खेल चुके हैं श्रीलंका, नंबर्स दिए हैं। सजीवन सजना, आशा शोभना, डीम लता, नई गेंद रेणुका, पहला तीसरा पांचवा सातवां था लास्ट गेम में। पूजा का दूसरा नौवां ग्यारहवां उन्नीसवां, आमतौर पर दो और पावर प्ले में डालती है पूजा। तनुजा कन्वर का चौथा छठवां तेरहवां पंद्रहवां, दीप्ति का आठवां चौदहवां सोलहवां अठारहवां, राधा का दसवां बारहवां सत्रहवां बीसवां था। ये श्रीलंका के प्लेयर्स हैं, देख लें आप स्टैट्स। ये इनके बॉलिंग नंबर्स हैं और ये इनके एशिया कप के नंबर्स हैं। एशिया कप में अतुपतु टी ट्वेंटी वाले फॉर्मेट में सोलह मैचों में चार सौ तीस रन बना चुकी है, तीस की औसत, एक शतक एक अर्धशतक है। हर्षिता ने बारह इनिंग्स में ट्वेंटी टू बनाया, हसीनी परेरा ने सोलह में दो सौ नौ, अनुष्का ने पंद्रह में एक सौ बानवे रन बनाए, लाकाशी डिसिल्वा चौदह में डेढ़ सौ, वैष्मी गुणारत्ने चार मैचेस में इक्यानवे रन है और दिलारा कविशी नौ मैचेस में चौंसठ रन है, नौ इनिंग्स में ग्यारह मैच खेले। बॉलिंग में देखो आप, इनोका रेनेवर आयुष विकेट टेकर ड्रॉप बीस साल, सुगुंदिका ने अठारह में पंद्रह विकेट निकाला जो इतने इंप्रेसिव नहीं है, दिलारी ने ग्यारह में चौदह और प्रबोधानी ने ग्यारह में नौ विकेट निकाले इनिंग्स में। अतुपतु ने सोलह मैच खेले, दस इनिंग्स के अंदर छः विकेट निकाला। और इनोशो फर्नांडो प्रियादर्शनी चार में चार, कुला सूर्या का आठ मैच में चार विकेट और कुटाई होती है इसकी आमतौर पे, और भी बहुत से नंबर्स हैं। विष्णु गुणरत्न ने चार मैचेस में इक्यावन रन है, हेड टू हेड के अंदर बैटिंग फर्स्ट पैंतालीस, तेज पे एक पाँच जीरो, वेन्यू के ऊपर सात मैचेस में डेढ़ सौ रन है लगभग और तीन अच्छे स्कोर्स रहे हैं सात में से, बट सामने हाई क्वालिटी बॉलिंग अटैक हुआ इंडिया का, देखते हैं किस तरह से खेलती है। बहुत सही प्लेयर है, टच अच्छा है इसका। चमार अतुपतु चमारी अतुपतु तेईस मैच तेईस की औसत पाँच सौ बारह रन नौ विकेट है, सिक्स पॉइंट नाइन की इकोनॉमी, छब्बीस का स्ट्राइक रेट है और बैटिंग फर्स्ट ग्यारह मैचेस के अंदर कुल मिला के टू नाइन्टी टू रन है। चेस के ऊपर थोड़ी सी एवरेज कम है, बारह मैचेस में दो सौ बीस रन, बीस की एवरेज है। और फिर आएंगी यहाँ सात मैच three eighty two run including तीन फिफ्टी दो फोर्टी वाले स्कोर, बस दो फ्लॉप इनिंग्स है सोलह और बारह, वो आई थिंक इंडिया के अगेंस्ट ही आई थी, बारह वाली छोड़िए सोलह वाली।
हर्षिता का छह मैचेस में इकहत्तर रन है, बैटिंग बारह नौ एक, चेस पे दस तेरह छब्बीस। हर्षिता समर विक्रमा विक्रमा माधवी, ठीक है, बहुत खतरनाक नाम है इनका। आ, वो धमाल कौन सी मूवी थी यार, धमाल ही थी ना, देखा होगा आपने, उसमें वो नाम आता है, क्या था यार, मुत्तसैमी, खतरनाक नाम है भाई उसका। छह मैचेस में इकहत्तर रन से कमेंट करना जिसको नाम अच्छे से आता है, बिना गूगल करे, बिना वो मूवी का सीन देखे। सात मैचेस में एक सौ तीन रन है। वेणुगोपाल अय्यर है, आगे चलता रहता है, बस इतना एंड दूंगा मैं। नौ छब्बीस चेस के ऊपर दस तेरह तैंतीस बारह, फॉर्म नीचे आप देख सकते हैं। आगे आती है बात दिलारी की, ग्यारह मैचेस में एक सौ नौ रन, दो विकेट है, बहुत अच्छी ऑलराउंडर है। सात मैच में सात विकेट, एटी फाइव रन। वैसे हेड टू हेड के अंदर नंबर्स बहुत खराब रहे हैं, सत्तर का स्ट्राइक रेट है, हर सत्तर बॉल में इसको एक विकेट मिलता है again this team. Bowling first पांच मैच में जीरो, बॉलिंग सेकंड चार में दो विकेट है। नल्ला काशी डिसिल्वा सोलह मैचेस के अंदर एक सौ तिरपन रन है, बैटिंग फर्स्ट एक एक सात इकतीस पंद्रह आठ एक छः, कोई खास आंकड़े नहीं है इनके। लास्ट टाइम हेड टू हेड के अंदर तेईस किया था जो लास्ट ईयर हुआ था विमेंस एशियन गेम्स। सात मैच में उनचालीस रन इस वेन्यू के ऊपर। अनुष्का का ग्यारह मैच में सिक्सटी एट, वेन्यू के ऊपर सात मैच में तिहत्तर। कीपिंग से अच्छी वैल्यू देती है, हेड टू हेड के अंदर आठ स्टंपिंग और चार कैच, इससे बढ़िया क्या हो सकता है। विद द बैटिंग थोड़ी बहुत वैल्यू देगी, सोने पे सुहाग वाला काम है। बैटिंग फर्स्ट में मैं पक्का रखूंगा उसको। हसीनी परेरा नौ मैचेस में एक सौ पच्चीस, थोड़ा सा फॉर्म कंसर्न। लास्ट टाइम पच्चीस बनाया था इसने इक्कीस बॉल में हेड टू हेड के अंदर, फिर लास्ट ईयर एशियन गेम्स में बहुत अच्छी खेली थी उसमें। चार मैच में चार रन है। सुगंधिका कुमारी, बट यही बात है ना, हसीनी परेरी तब आएंगी जब हर्षिता समरविक्रमा माधवी आउट होगी, ठीक है। लेफ्टी बैटर आउट होना जरूरी है, तब जाके इसकी बैटिंग आती है, वरना दिलारी अनुष्का संजीवनी इनको भेज दिया जाता है। सुगंधिका का चौदह मैच में आठ विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट सात में सात, बॉलिंग सेकंड छः में एक विकेट है मात्र, और छः मैचेस के अंदर चार विकेट एट this venue. अचिनी का दो मैचेस में जीरो विकेट है। एनोश फर्नांडो दो मैचेस में तीन विकेट निकाल चुकी है, बहुत ही इकोनॉमिकल स्पेल आता है इस टीम के अगेंस्ट, पाँच की इकोनॉमी, सात ओवर डाले हैं, अच्छी प्लेयर है यार ये। सुगंधिका का उन्नीस, उद्देशी का प्रबोधानी का उन्नीस मैच में सत्रह विकेट, बॉलिंग फर्स्ट नौ मैच में ग्यारह, बॉलिंग सेकंड में नंबर्स खराब है नौ मैच में छः, और बॉलिंग सेकंड में इसके और भी कट जाते हैं। वेन्यू के ऊपर पाँच में चार विकेट, सत्रह ओवर डाल चुकी है। अम्मा कंचना छः मैच में एक विकेट है। काव्या कवंडी अच्छी पेसर है, उसको पता नहीं टीम क्यों नहीं खिलाती, पेस है सीरियस वाली, लेकिन उसको खिलाया जा सकता है। शाशिनी गिमानी लेफ्ट आर्म चाइनामैन कुलदीप यादव की तरह डालती है, तीन विकेट निकाल चुकी है इस वेन्यू के ऊपर एक ही मैच में। पिछले गेम में इनोशी फर्नांडो प्रियादर्शनी पहला सातवां तेरहवां उन्नीसवां, और प्रबोधानी का दूसरा छठवां दसवां बीसवां, कुला सूर्य का तीसरा बारहवां चौदहवां, अननेसेसरी बॉलिंग कराई थी इनसे। सुगंधिका का चौथा आठवां सोलहवां अठारहवां, अत्तुपत्तू का नौवां था, पांचवा नौवा नहीं, नौवां तो दिलारी का था, ग्यारहवां पंद्रहवां सत्रहवां। मैचअप्स देखें फटाफट, बहुत इंटरेस्टिंग मैचअप है इस गेम में। जैसे कि मंदना लेफ्ट आर्म पेस के सामने स्ट्रगल करती है, उदेशिका प्रबोधानी ने छप्पन गेंद में चालीस रन दिया मात्र, ग्यारह इनिंग्स में चार बार आउट किया, और कोई ऐसा स्पेशल मैचअप नहीं है। Shafali versus Sugandika, left arm chinaman I mean orthodox इसको दिक्कत होती है, इक्कीस गेंद बाईस रन छह इनिंग्स में दो बार आउट किया।
दिलारी आउट कर सकती हैं और बीच बीच में लेग स्पिन डालती हैं, वही ऑफ स्पिन वाले ग्रिप से। डी हेमलता वर्सेज चमारी चमारी आतापत्तू, बीस गेंद बीस रन चार में दो बार आउट किया। Harmanpreet Kaur versus Athapaththu, sixty eight ball तिरसठ रन तेरह इनिंग्स में चार बार आउट किया। कई जगह इसको आटा पट्टू भी कहते हैं और कई जगह आता पत्तू कहते हैं, ठीक है, अट्टा पट्टू, अट्टा या फिर आता, क्या ही बोलूँ मैं। जेमिमा रोड्रिगेज सब अगेंस्ट चमाए चमारी आतापत्तू, चालीस गेंद पचास रन आठ इनिंग्स में तीन बार आउट किया है। प्रोबदानी छब्बीस गेंद अट्ठाईस रन सात इनिंग्स में दो बार आउट कर चुकी हैं। अब चलते हैं जो सबका आउट कर रही थी चमारी, इनको राधा यादव परेशान करती है, छः इनिंग्स में चार बार आउट कर चुकी है, फोर्टी वन बॉल में फिफ्टी एट रन है। दीप्ति को उन्नीस इनिंग्स में पाँच बार विकेट दे चुकी हैं, उनको थोड़ा सही खेलती हैं ये। विश्मी अप अगेंस्ट रेणुका सिंह, चौंतीस गेंद सोलह रन पाँच इनिंग्स में दो बार आउट हुई हैं। हर्षिता अगेंस्ट राधा, नौ गेंद तीन रन तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया। रेणुका ने उनतीस बॉल में उनतीस रन देके छह इनिंग्स में दो बार आउट किया। हरमनप्रीत कौर और कविसा दिलारी पांच इनिंग्स में दो बार आउट किया है। दिलारी इवन रेणुका के सामने तेरह बॉल ग्यारह रन चार इनिंग्स में दो बार आउट हो चुकी है। डिजाइनर ने यहाँ मिस्टेक कर दी, दो आएगा। आगे की तरफ चलते हैं, जो है हसीनी परेरा, दीप्ति के सामने 41 रन से 71 बॉल में सात इनिंग्स में दो। रेणुका ने 25 बॉल में 22 रन देके पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया है। नाला काशी डिसिल्वा अगेंस्ट पूजा 44 बॉल 29 रन सात इनिंग्स में तीन बार आउट किया। अनुष्का वर्सेज राधा तेरह गेंद चार रन तीन बार आउट किया है चार इनिंग्स के अंदर। आगे बात आती है ये प्लेयर्स की, ये मैंने आपको पहले भी कई वीडियोज़ में समझाया, आपका वो रट गया हुआ है चीज़ तो, कि मंदना पावर प्ले में विकेट ही नहीं फेंक रही इस साल, बहुत अच्छी एवरेज है। चेस के ऊपर तो उसका बल्ला रुकता ही नहीं है। Same for the Shafali Verma, इसको लेग स्पिन से दिक्कत है। बात आती है फिर जेमे की फिनिश बहुत अच्छे से करती है मैचेस को, same for the Harmanpreet Kaur. Richa Ghosh आमतौर पर चेस पे अच्छा करती है, बट स्ट्रॉन्ग टीम के अगेंस्ट, जब ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड के साथ खेलती है, साउथ अफ्रीका ऐसी टीम्स के साथ, बैटिंग फर्स्ट में वैसे इस गेम में इंपॉर्टेंट होगी फॉर मी। और स्पिन बहुत सही खेलती है। राधा यादव टेरिफिक फॉर्म में इस साल। पूजा बॉलिंग फर्स्ट वाली तगड़ी बॉलर है। Athapaththu most run in power play after that T twenty world cup twenty twenty three. Harshitha Samarawickrama pace बहुत अच्छा खेलती है, स्पिन के सामने थोड़ी सी दिक्कत आती है इनको, और हाई क्वालिटी स्पिनर्स है इस गेम में इन प्ले। चेस पे अच्छा खेली है आमतौर पर। नीलाकाशी डिसिल्वा स्पिन बहुत सही खेलती हैं, लास्ट गेम में स्पिन के सामने आउट हुई थी वैसे ही जो कैच दिया था। काविशी दिलारी सही बॉलिंग करा रही है। सुगंधी का बॉलिंग फर्स्ट में ट्राई बोला बस। और साइन अप कर सकता हूँ विजन के ऊपर। फ़ायदा क्या है, इस मैच में भी आपको फ्री गिव अवे देखने को मिलेगा। प्लस ये जो एप्लीकेशन है टीडीएस फ्री है, जीएसटी फ्री है, तो जो बजट है ना वो देख के कोई खुश नहीं हुआ, बट ये वाला बजट जो फ्रेंडली चीज़ें हो रही है यहाँ पर, ये देख के आप खुश होंगे। तो साइन अप कर सकते हैं। इवन जो आपकी विनिंग है उसको आप डिपॉजिट में कन्वर्ट करते हो तो आपको पाँच परसेंट रियल कैश मिलता है। समझो आपके पास दस हज़ार रुपये है, आप दस हज़ार रुपये को वो करते हो, क्या कहते हैं उसको, विनिंग में आपके आ जाते हैं दस हज़ार रुपये। आप उसको डिपॉजिट में कन्वर्ट करते हो तो आपको कुल मिला के पाँच सौ रुपये आपके जो वॉलेट है उसमें फिर से मिल जाएंगे डिपॉजिट वाले सेक्शन के अंदर। तो साइन अप कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे दिया हुआ है, Refer Code Stats Guruji. Common captain Athapaththu आपको दिखेंगे, स्मृति मंधाना, अलग जाना राधा यादव, कविश दिलारी है, दीप्ति, शेफली वर्मा भी out of the box, out of the box तो नहीं, खैर बहुत ही पॉपुलर पिक्स हैं। कीपिंग में अभी कह रहा हूँ मैं, जो टीम पहले बल्लेबाजी करती है उसका कीपर मैं रखूँगा। अगर इंडिया पहले बैटिंग करी, ऋचा घोष पक्का मेरी टीम में होंगी और यहाँ से संजीवनी होंगी अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है। बात यहीं ख़त्म हो जाती है। आगे मूव करते हैं। हरमनप्रीत कौर बैटिंग फर्स्ट में स्पेशली, उन बैटिंग सेकंड में भी आप प्रीफर करिए, बट बैटिंग फर्स्ट में इनकी बहुत ज़्यादा वैल्यू आ जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है इस प्लेयर की। Mandhana both the innings, Shafali Verma both the innings, Harshitha Samarawickrama try कर सकते हो आप कुछ टीम्स के अंदर, थोड़ी सी रिस्की है। विश्व में भी इस गेम में रिस्की है, दो प्लेयर्स के ऊपर जिम्मेदारी होगी और ये देखते हैं कैसा खेलते हैं इस गेम में। बात आती है जैमी की, सात सिलेक्शन परसेंटेज है, पूरा टूर्नामेंट खराब गया है, क्या पता है मैच इनके लिए बनाओ क्योंकि नंबर्स बहुत अच्छे हैं, पचास के ऊपर एवरेज है, हर टीम में लेके मत बैठो, इवन स्मॉल लीग में तो आपको लेना ही नहीं है, मैं पहले ही कह रहा हूँ। ये ग्रैंड लीग के लिहाज से इसको जरूर ट्राई करिए कुछ टीम्स के अंदर। इंडिया पहले बैटिंग कर रही तो बहुत अच्छा है, इंडिया बैट सेकंड कर रही है तो आपको वर्स्ट केस वाली टीम बनानी पड़ेगी कि इंडिया का टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो गया बाई चांस, जेमिमा रोड्रिगेज चेस पे आके अच्छी पारी खेली जाती है, टीम इंडिया को शायद मैच जिता दे, ऐसा कुछ हो सकता है, तब आप इसको टीम में प्रीफर करो चेस पे। बैटिंग फर्स्ट में तो खैर आप डायरेक्टली इन कर सकते हो बिना कोई ज़्यादा सोचे। ये है, एक टॉप ऑर्डर निकाल दो बस, उमा छेत्री को मत लेना फिर उस केस में, या फिर कौर को मत लो, या फिर मंदना, शेफली, इनमें से किसी चार पाँच में से एक आध दो प्लेयर को बाहर निकालो। दीप्ति इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आता पत्तू, पूजा, दिलारी, यहाँ से फिर ये दो प्लेयर्स तो मैं लेके चल ही रहा हूँ अभी के लिए। बॉलिंग में आ जाइए सीधा, और यहाँ से मैं मान के चल रहा हूँ समझो टीम इंडिया पहले बैटिंग कर रही है, ऋचा घोष ले लिया मैंने, रेणुका सिंह, राधा यादव, तनुजा, कन्वर जी कहाँ गई, ये हो गई मेरी दस प्लेयर। अब ग्यारहवीं प्लेयर मैं आप पे छोड़ता हूँ, प्रबोधानी को प्रेफर कर सकते हो अगर इंडिया पहले बैटिंग कर रही है, डेथ में डाल लेगी आके, या फिर इनोशी फर्नांडो विकेट टेकर के रूप में देखी जाती है, बहुत अच्छी ऑफ स्पिन डालती है, आप इसको प्रीफर कर सकते हैं। तो जो आपका दिल कह रहा है आप उसको लीजिए। Enjoy this clash and hope for a great game. Team India शायद आपको ट्रॉफी उठाती हुई दिखेगी, मज़ा आएगा देखने के अंदर। कैप्टनसी में सीरियसली कहूँ, अगर टीम इंडिया पहले गेंदबाजी करती है, राधा आपके पास बहुत अच्छी ऑप्शन है, आपके पास फिर दीप्ति एक बहुत अच्छी ऑप्शन रहेगी, तनुजा कन्वर का अभी तक एक भी मैच सही नहीं गया इतना स्पेशल, बट शायद ये गेम इनका अच्छा चले जाए, हो सकता है। तो कुछ कैप्टनसी ऑप्शन है। शेफली और मंदना हमेशा universal safe captain vice captain होती है, रन्स कर जाती हैं, तो आप इनको कर सकते हैं। तो इंजॉय दिस गेम. अभी फ़िलहाल मैं ये कर देता हूँ, सीरियसली कहूँ गेम कैप्टन वाइस कैप्टन का ही होने वाला है पूरा फैंटेसी के अंदर और आपका इलेवंथ प्लेयर का। तो enjoy this game and see soon.